तरफ प्रधानमती नरेंद्र मोदी अपनी रालियों के जरीए ये दम भरते हुए कि मैं पिछड़ा भी हूँ, मैं गरीब भी हूँ, मैं देश को अगड़ा बनाने के लिए लड़ाई लड़ रहा हूँ, यहाँ SP, BSP वाले गड़बंधन वाले बुआ, बबुआ, अपना सि आप बढ़ा रहे हैं, नर्ली सिंग जी. इस चीज़ का जो वजन है, जो वैल्यू है, वो कहीं घट ना जाए, उनके शब्दों की ये कहते हुए कि मैंने पैसाद नहीं बनाया, तो ये तो आपसे कोई expect नहीं करता है कि आप बनाएंगे, जिनकी आलोचना आप कर रहे हैं, उनको उन्होंने बनाया अपनी बद इस् जमिदार जो भी कहें, दिगी राजा, अरजुन सिंग, चाहे वो भी बिल्कु छोटे जमिदार की तरह रहे, लेकि उनको भी एक संपन उस तरह से इस्तिती से वो आये थे, और जाती का है, वीपी सिंग ने आप जैसे ठीक है, यूँ तो करपुली ठाक रो गया, तो सही मा जो जाती से बढ़के हैं, और उसका जो असर हुआ, इसलिए ये ठीक है कि जाती करके न करें, धर्म के नाम पर न करें, जो बार-बार कहा जाता है, लेकिन देशा कहा है, इसमें सारे लोग उसी तरह से खेल जो कर रहे हैं, इसलिए ये कहना कि आज ही अचानक मोदी कर रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि एक डिफरेंट है, बीजेपी भी वही पॉलिटिस करती रही है, साजेच, मुझे लगता है कि वीपी सिंग ने अपनी राजनीती में जब आए और जब वो प्रधान मंतरी बने, उस वगत उन्होंने जाती की राजनीती नहीं कि, मुझे तो ल इस बात से थोड़ा मतभेद रहा है, जो जाती की राजनीती करके नहीं थी. कि अदर हजारों साल से जातिवाद है और इस तरीके का जातिवाद है जिसकी वजह से एक पूरा का पूरे समदा है हजारों साल तक गुलामी राज इसको इनसान नहीं माना गया आज अगर मायावती कुछ करती है तो आपको उस मरिपेश में देखने कोशिच सम नहीं करते हैं मुझे लगता है कि इस देश के अंदर अगर वीपी सिंग का कोई एक कांट्रिबूशन है अगर अपने नंबर के हिसाब से अपनी भागेदारी मंग रहा है तो लोगों को लगता हूँ जाती बात कर रहे हैं जो लोग हजारों साल से जाती बात कर रहे है वो क्यों चिप थे मेरा यह करना है कि आप गरीब घर में पैदा हुए अमीर घर में पैदा हुए अगर सचमुच भारत जैसे मुल्क में आप गरीबों का साथ देते हैं उनको वाकई